हलो दोस्तो ट्रेडिंग वित राज यूटूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टाटा मोटर्स के बारे में टाटा मोटर्स की तरफ से एक निउस निकल कर आई है तो चली डिटेल्स में जानते वो निउस क्य है और इसका क्या असर देखने को मिल सकता है इसके आने वले ट्रेडिंग सेशन में सारा चीज़े डिसकस करेंगे लेकिन दोस्तो उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है इसी प्रकार की और भी वीडियो के लिए अभी आप इस चैनल को तुर्ण सस्क्राइब कर लीजिए पह आच जुलाई 2021 को टाटा मोटर्स का सेर प्रैस 347 रुपए 5 पैसे पे ओपन हुआ था और लो बर रहा था 344 रुपए का और उसके बाद एक अच्छी तीजी देखने को मिली और 350 रुपए 10 पैसे तक का हाई हमें देखने को मिला था फाइनली 345 रुपए 80 पैसे पे मार्केट बंद हुआ था और यहाँ पे मामूली सा बढ़त 0.2-6 परसेंट का ग्रोथ हमें इंट्रेड में देखने को मिला था दोस्तों यह वो न्यूस जो टाटा मोटर्स की तरफ से निकल कर आता है टाटा मोटर्स जो है प्लान कर रहा है अपने पैसेंजर वेहिकल की प्राइस को बढ़ाने का तो ये एक news निकल कर आया है Tata Motors की तरफ से और उन्होंने ये मंडे को कहा है कि वो price increase करना चाहते है वेहिकल पेसेंजर वेहिकल रेंज की और इसके पीछे reason ये है कि input जो होता है समान यूज होता है material यूज होता है उसकी price लगातार बढ़ है इस वज़े से वो अपना price बढ़ आने वाले है ऐसा कुछ detail नहीं आया है तो जैसी आता है यहाँ पर आपको information यहाँ पर मिल जाएगा दोस्तों mostly बहुत सारी company है उन्होंने अल्रड़ी अपने price को बढ़ा दिये Tata Motors ने भी बढ़ा है लेकिन क्या है अब जो input cost के जो shortage हो रहा है इस वज़े से यहाँ पर price मे increment देखने को मिल रहा है संडे को Honda car ने भी announce किया है कि वो जो है car का price बढ़ा रहे है अगस्त महीने से तो यहाँ पर सभी car company दीरे दीरे अपने price को बढ़ा रही है अब दोस्तों यहाँ पर मैं return की बात करूँ तो यहाँ भले ही 5 साल में negative return देखने को मिल रहा है लेकिन अब company बहुत अच्छा काम करी और positive result हमें यहाँ पर positive return यहाँ देखने को मिल रहा है पिछले तीन महीनों से थोड़ा सा सुस्ती तो दिख रहा है इस stock में कहीं ने कहीं थोड़ा सा slow हो गया है कोई भी stock को एक लगातार तेजी के बाद थोड़ा सुस्त हो ही जाता है फिर X का समा दोस्तों इस stock में जो इसका bound week का हाई था 360 रुपए उसके ऊपर closing देगा तब इसमें आपको बड़ी लेवल की तेजी देखने को मिलेगी चलिए अब इसकी performance की बात करें तो मैं इसकी compare सबसे पहले nifty 50 से करता हूं तो nifty 50 ने one week में दिया है 0.1% का return और 3 month में दिया है 8.2% का return लेकिन इस stock ने one week में दिया है 1% return और यहां पे 3 month में दिया 13.5% return तो यहां भी यह stock nifty 50 को beat करते वे न जारा रहा है अब मैं इसकी compare इनहीं के sector से करता हूं तो यहां पे nifty auto से nifty auto ने one week में दिया है 0.2.3% का return इस stock ने 1% का return दिया है nifty auto ने 3 month में दिया 10% का return तो इस stock ने 13.5% का तो यहां पे यह stock अपने sector को भी beat करते वे नजर आ रहा है दोस्तो अभी stock अपने bound week का high है 360.75 पैसे उसके करीब है सिर्फ 4% पीछे है और अब आपको इसमें बड़ी तेजी देखने को मिलेगी वो 360 के ऊपर closing होने पे ही मिलेगी क्योंकि इस level पे एक major resistance है और यह stock बहुत बार यहां से वाफस आ चुका है यह सबसे बड़ा reason है तो यहां पे बड़ी तेजी 360 के ऊपर closing होने के बाद ही मिलेगी उससे पहले यह ऐसा ही चलते रहेगा sideways चले दोस्तो इस वीडियो में इतना ही मैं आपके लिए से वीडियो लाते रहूंगा वीडियो अच्छा लगा हो तो बिल्कुल लाइक करके जाना यार आपका भाई आपके लिए ऐसे वीडियो लाते रहेगा तो चलिए दोस्तों मिलता हूं फिर एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए बाबाई ठैंक्यू